नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं geography के प्रीवियस ईयर के session के अंदर, जहां पर हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के ऊपर चर्चा करेंगे geography से रिलेटेड, जिससे के बाद में आपको समझ में आएगा कि क्या अभी तक का ट्रेंड रहा है। इसके बाद में आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चन को कैसे क्रैक किया जाता है। इसके बाद में आपकी प्रैक्टिस होगी, साथ में आप किताबों के अंदर क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है वो समझ पाओगे। इतना ही नहीं, कई बार क्या होता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में से कई बार ऑप्शन ऐसे कैसे उठा के पूछ लिए जाते हैं, तो कई बार क्वेश्चन ऐसे कैसे पूछ लिए जाते हैं। इसलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपकी प्रिपरेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो शुरू करते हैं session को, पर उसके पहले एक बार मेरे बारे में जान लो। मैं Shubhendra Chouhan हूं, बेस्ट टीचर अवार्ड विनर रह चुका हूं Unacademy के ऊपर। इतना ही नहीं, I am the most loved most viewed educator on Unacademy. इसके अलावा थाउजेंड्स ऑफ बच्चे अभी तक मेरे से मेंटरशिप ले चुके हैं। अगर आप लोगों को मेरे साथ में रेगुलरली जुड़ना है तो आप लोग एसआरसी टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मेरे साथ में जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको वहां मिल जाता है। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे दैनिक दो की क्लास में दो pathfinder चैनल के ऊपर लाइव ली जाती है, आप वहां पर ही मेरे साथ में जुड़ सकते हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप लोगों के लिए, Unacademy के द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव आप लोगों के सब्सक्रिप्शन के लिए चलाया जा रहा है। अगर आप लोग Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोड यूज करते हो एस आर सी टेन, तो आप लोगों को पच्चीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट तो मिलेगा। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आगे मत करना, Quality Enhancement Program के तहत आप लोगों को free of cost Unacademy Delhi centre में बुलाएगा अगर आप लोग प्रीलिम्स 2024 को क्वालिफाई करते हो तो। उसके बाद में आपकी मेंस की प्रिपरेशन Unacademy के अंदर ऑफलाइन प्लेटफॉर्म के अंदर होगी। Unacademy के टीचर्स आपको पढ़ाएंगे, आपके खाने पीने रहने खाने सबका खर्चा जो है वो Unacademy उठाने वाला है। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, जिसके बाद में आप लोगों को ये सारे बेनिफिट जो है वो मिलने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप लोग दो या तीन साल का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, मतलब ऐसे बच्चे हो जो अभी कॉलेज में पढ़ रहे हो, तो आप लोगों को दो तीन साल का सब्सक्रिप्शन की आवश्यकता लगेगी। अगर आप लोग वो सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो आपको तैंतालीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलेगा, केवल पच्चीस प्रतिशत नहीं। जिसके बाद में आपके प्राइसेस जो है वो लगभग इस तरीके से ड्रॉप हो जाएंगे। लगभग तीन साल का सब्सक्रिप्शन आप दो हजार रुपए प्रति महीने के अंदर पढ़ पाओगे। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं session को। टी बोर्ड के बारे में इनमें से कौन सी चीज सही है? टी बोर्ड एक स्टेचुटरी बॉडी है, ministry of agriculture and farm welfare के अंदर आती है। टी बोर्ड का हेड ऑफिस बेंगलोर में है और टी बोर्ड ओवरसी ऑफिस जो है वो दुबई और मॉस्को में देखने को मिलता है। इनमें से कौन सी चीज सही है? One three two four three four one four, come on.
टी बोर्ड के बारे में इनमें से कौन सी चीज सही है? टी बोर्ड एक स्टेचुटरी बॉडी है। टी बोर्ड जो है वो ministry of agriculture and farm welfare के अंदर आता है। टी बोर्ड का हेड ऑफिस बेंगलोर में है। टी बोर्ड जो है उसके ओवरसी ऑफिस में को दुबई और मॉस्को में देखने को मिलते हैं। इनमें से कौन सी चीज सही है? One three two four three four one four, जल्दी बताओ। तो दिमाग लगाओ। चाय टी बोर्ड क्या करती है? चाय के एक्सपोर्ट वगैरह के ऊपर लाइसेंस वगैरह देने का काम करती है। अगर ये करती है तो ministry of agriculture and farm welfare हो सकता है क्या? कॉमर्स होगा। कॉमर्स होगा मतलब टू तो गलत ही हो गया फिर। अपना लॉजिक यही कह रहा है कि टू तो गलत है, है ना। मतलब इससे क्या हो गया, बी उड़ गया। वहीं टी एक्ट के जरिए ये टी बोर्ड जो है बनाई गई थी, यानी कि स्टेचुटरी बॉडी है, यानी कि ए जो है वो सही हो गया, सॉरी वन जो है वो सही हो गया। वन सही होने के बाद में फिर आता है कि टी बोर्ड का हेड ऑफिस बेंगलोर में है। अरे चाय भाई साहब बेंगलोर में होती ही नहीं तो बेंगलोर में करके करोगे क्या? ठीक है, बेंगलोर कोई पोर्ट है क्या है? नहीं है ना, तो यहाँ पर हेड ऑफिस क्यों रखेंगे इसका? इसका रखेंगे कोलकाता के अंदर, और अगर कोलकाता के अंदर रखेंगे तो फिर ये वाला ऑप्शन गलत हो जाता है। वन सही है, टू गलत है, थ्री गलत है, ठीक है। फोर्थ नहीं पता चलो तो इससे भी निकाल तो सकते ही हैं कि थ्री और टू वाले सारे ऑप्शन गलत हैं। D is the right answer, ठीक है, one and four is the right answer. तो टी एक्ट आया था 1953 में, याद रखना। टी एक्ट जो है वो सेंट्रल टी बोर्ड एक्ट को हटाता है, साथ में Indian tea control act of 1938 को भी हटाता है। इन दोनों को हटाने के बाद में टी एक्ट के जरिए टी बोर्ड बनी थी, जो कि टी के लिए एक लाइसेंसिंग कमेटी के रूप में काम करती है, ठीक है। चाय के लाइसेंस वगैरह देगी, मतलब क्या कि कॉमर्स वाला काम कर रही है, एग्रीकल्चर वाला नहीं कर रही है। तो यह है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर में एक स्टेचुटरी बॉडी है, यहां से समझ में आ रहा है एक्ट से, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आती है। इसके अलावा इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है और टी बोर्ड जो है उसके अंदर लगभग इकतीस मेंबर होते हैं, जिसके अंदर एक चेयरमैन होता है, उसको मिला के ये लोग जनरली मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से ड्रॉ किए जाते हैं। टी प्रोड्यूसर्स होते हैं, टी के ट्रेडर्स होते हैं, टी के ब्रोकर्स होते हैं, कंज्यूमर्स होते हैं और गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। इन सबको मिला के टी बोर्ड जो है बनाई जाती है। <coughs> हर तीन साल के अंदर इसे रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। इसका ऑफिस कोलकाता में मिलेगा, लंदन में मिलेगा, मॉस्को में मिलेगा, दुबई में मिलेगा, ठीक है। तो इसका कारण से फोर्थ जो है वो सही है।
इसके अलावा अगला सवाल, consider the following statement. High cloud reflect करते हैं सोलर रेडिएशन को और धरती के सरफेस को कूल करते हैं। दूसरा, लो क्लाउड जो है उनकी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है इंफ्रारेड रेडिएशन से, इस कारण से धरती की सरफेस को गर्म करते हैं। इनमें से कौन सी चीज सही है? चलिए देखते हैं। अगर मैं क्लाउड की बात करूं तो क्लाउड क्या कुल मिला के वाटर वेपर है। ये धरती है, धरती की सरफेस। अब धरती की सरफेस के ऊपर एक एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर में ढेर सारी गैसेस हैं। ये गैसेस क्या करती हैं? रेडिएशन को एब्जॉर्ब भी करती हैं, रिफ्लेक्ट भी करती हैं। सब गैसेस का अपना एक अलग अलग बिहेवियर होता है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, ऊपर ये सूरज की रोशनी है, सूरज से जो रेडिएशन आती है वो हाई एनर्जी की, क्योंकि सूरज की सरफेस कैसी है? वार्म है, ठीक है। अब हाई एनर्जी की है तो आपने सुना होगा एस सी बाय लैम्डा, ये एनर्जी होती है, जिसका मतलब क्या है कि वेवलेंथ अगर छोटी होगी तो एनर्जी ज्यादा होगी, मतलब गर्म सरफेस की एनर्जी ज्यादा होती है। गर्म सरफेस की एनर्जी ज्यादा होती है मतलब वेवलेंथ छोटी होनी चाहिए। तो मतलब सूरज से जो रोशनी आती है उसकी वेवलेंथ छोटी होती है और होती भी अल्ट्रावायलेट रेज के रूप में। अब धरती के ऊपर ये रेडिएशन आई, धरती पर से रेडिएशन आई ना, तो उसके बाद में धरती इन रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगी। अब धरती अगर इन रेडिएशन को एब्जॉर्ब करके रख रही होती तो फिर तो धरती गर्म ही हो जाती, अभी तक तो आग बबूला हो जाती, हम पांव नहीं रख पाते।
मतलब धरती जो रेडिएशन एनर्जी ले रही है उस एनर्जी को वापस छोड़ भी तो रही होगी, ठीक है। तो धरती फिर रेडिएट करती है एनर्जी को, क्योंकि धरती की सरफेस कूल है, इस कारण से वो इंफ्रारेड रेडिएशन बड़ी वेवलेंथ वाली भेजती है। क्यों? क्योंकि एस सी बाय लैम्डा है, ठीक है। इसके अनुसार ज्यादा बड़ी वेवलेंथ जो है वो हम लोगों को देखने को मिलेगी, क्योंकि सरफेस कूल है, ठंडी है, ठीक है। अब सूरज की रोशनी और धरती की रोशनी, धरती की रेडिएशन, ये दोनों का जो रेडिएशन हो रही है, इन रेडिएशन के प्रति यहां पर एटमॉस्फेयर में अलग-अलग गैस का अलग-अलग बिहेवियर होगा। जैसे कुछ गैस क्या करेगी, सूरज की रोशनी को अंदर आने देगी, धरती की रोशनी को बाहर नहीं जाने देगी, अंदर के अंदर रिफ्लेक्ट करती रहेगी, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी, ठीक है। ये कौन सी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह जैसी गैसेस। वहीं ब्लैक कार्बन क्या कर देगा, टैप कर लेगा रेडिएशंस को, धरती के सरफेस को गर्म कर देगा। वाटर वेपर, वाटर वेपर क्या होती है, जैसे क्लाउड होते हैं, बादल होते हैं, तो बादल जब होते हैं तो वो सूरज की रोशनी को आने भी नहीं देते, नीचे से ऊपर जाने भी नहीं देते। जब आपको बादल लगातार दिखा देंगे तो सूरज की रोशनी नीचे आती हुई नहीं दिखाई देगी, बादल की वजह से सूरज की रोशनी ढक जाती है, इसका मतलब वो सूरज की रोशनी को नीचे नहीं आने दे रहे हैं, ठीक है। पर वहीं अगर मैं बात करूं कि यार जब धरती की रेडिएशन का क्या होगा, तो जब बादल होते हैं तो ये धरती की रेडिएशन अंदर अंदर घूमने लगती है, इसी कारण से जब बादल होते हैं तो उमस पैदा होती है, गर्मी लगने लगती है, ठीक है। पर यहां पर तो बादल का बिहेवियर समझ में आया ना, वाटर वेपर है कुल मिला के। अब इसी लॉजिक से चीजों को डील करो, ठीक है। अगर मैं से हाई क्लाउड की बात कर रहा है तो ये धरती है, इसके ऊपर हाई क्लाउड है, ठीक है। ये इमेज देख लो यार, इमेज क्या बनती नहीं है थोड़ी ढंग से। ये हाई क्लाउड है, ऊंचे क्लाउड, ये ऊंचे क्लाउड बर्फीले होते हैं, पतले होते हैं, कुल मिला के होते तो पतले हैं ना। जब आपके आसमान में थोड़े बहुत हाई क्लाउड है, बड़े बड़े हाई क्लाउड है, ठीक है, तो आपको सूरज दिखना बंद हो जाता है क्या? नहीं होता। यानी कि सूरज की रोशनी को बहुत ज्यादा रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं हाई क्लाउड, लो क्लाउड करते हैं। जब लो क्लाउड होता है तो उस समय पे हम लोगों को देखने को मिलता है कि लो क्लाउड के समय पे सूरज नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि लो क्लाउड मोटे होते हैं तो सूरज की रेडिएशन को नीचे नहीं आने देते। हाई क्लाउड और लो क्लाउड में अंतर क्या है कि लो क्लाउड जो है वो ठंडा है, हाई क्लाउड जो है वो ठंडा है, लो क्लाउड जो है वो गर्म है। तो इस कारण से जो हाई क्लाउड है वो रेडिएशन भी कम करेगा, मतलब सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट भी कम करेगा, रेडिएशन भी कम करेगा। ये रिफ्लेक्ट भी ज्यादा करेगा और रेडिएट भी ज्यादा करेगा लो क्लाउड। वहीं धरती की रोशनी को भी रिफ्लेक्ट ज्यादा करेगा, पर धरती तक सूरज की रोशनी आएगी ही कम, तो सूरज की रोशनी इतनी धरती तक नहीं पहुंच पाएगी। कब? जब लो क्लाउड होंगे, हाई क्लाउड के समय नहीं। जिसके कारण से हम लोग कह सकते हैं कि यार जो हाई क्लाउड है वो रिफ्लेक्ट करते हैं सोलर रेडिएशन को, धरती की सरफेस को कूल करते हैं, ऐसा नहीं है, गलत है। क्यों? क्योंकि कम रिफ्लेक्शन कर पाते हैं, पतले होते हैं। लो क्लाउड जो है वो ज्यादा रिफ्लेक्शन कर पाते हैं। हाई लो क्लाउड की बात करें तो ये हाई अब्जॉर्प्शन करते हैं इंफ्रारेड रेडिएशन का।
जिसकी वजह से धरती की सरफेस जो है वो गर्म होती है। नहीं, लो क्लाउड होते हैं तो वो हाई रिफ्लेक्शन करते हैं सूरज की रोशनी का, रेडिएशन ज्यादा करते हैं, तो इस कारण से इंफ्रारेड रेडिएशन इतनी बनी नहीं पाएगी धरती की कि वो उसे रिफ्लेक्ट करे, तो ये वाला भी गलत हो जाएगा, जिसके कारण से neither one nor two is the right answer. ठीक है, ये इतना बड़ा उसी चीज का एक्सप्लेनेशन है। बोलो, बात समझ में आई? दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा है तो एस आर सी टेन कमेंट करो। अगर आप लोग रेगुलर मेरे साथ में जुड़ना चाहते हो तो आप लोग S R C ten Telegram group के ऊपर मेरे साथ में जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप लोगों को Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है, एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप लोगों के लिए। Unacademy के द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव आप लोगों के सब्सक्रिप्शन के लिए चलाया जा रहा है। अगर आप लोग Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोड यूज करते हो एस आर सी टेन, तो आप लोगों को पच्चीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट तो मिलेगा। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आगे मत करना। Quality Enhancement Program के तहत आप लोगों को free of cost Unacademy Delhi centre में बुलाएगा अगर आप लोग प्रीलिम्स 2024 को क्वालिफाई करते हो तो। उसके बाद में आपकी मेंस की प्रिपरेशन Unacademy के अंदर ऑफलाइन प्लेटफॉर्म के अंदर होगी। Unacademy के टीचर्स आपको पढ़ाएंगे, आपके खाने पीने रहने खाने सबका खर्चा जो है वो Unacademy उठाने वाला है। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, जिसके बाद में आप लोगों को ये सारे बेनिफिट जो है वो मिलने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप लोग दो या तीन साल का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, मतलब ऐसे बच्चे हो जो अभी कॉलेज में पढ़ रहे हो, तो आप लोगों को दो तीन साल का सब्सक्रिप्शन की आवश्यकता लगेगी। अगर आप लोग वो सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो आपको तैंतालीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलेगा, केवल पच्चीस प्रतिशत नहीं। जिसके बाद में आपके प्राइसेस जो है वो लगभग इस तरीके से ड्रॉप हो जाएंगे। लगभग तीन साल का सब्सक्रिप्शन आप दो हजार रुपए प्रति महीने के अंदर पढ़ पाओगे। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी।